Hello दोस्तों, e-dairy के यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आपका स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो है dairy क्विज, जिसमें हम dairy science and technology से रिलेटेड बहुत सारे Questions के बारे में जानकारी लेंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। पहला क्वेश्चन है हमारा, which of the following cattle breed is also known as cattle of Bombay? Gir, Deoni, Sahiwal, Malvi, इन चारों में से कौन सी गाय को कैटल ऑफ बॉम्बे के नाम से जाना जाता है? इसका आंसर है देवनी। देवनी को कैटल ऑफ बॉम्बे भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following cattle breed is famous for its Sawai chaal? यानी कौन सी गाय की ब्रीड सवाई चाल के कारण फेमस है? गिर, हरियाणा, साहिवाल, कांकरेज। इसका आंसर है कांकरेज। कांकरेज गाय सवाई चाल के कारण बहुत फेमस है। अगला क्वेश्चन है हमारा, which of the following buffalo breed is also known as Delhi buffalo? Delhi Ravi, Murrah, Jafarabadi, Toda, इन चारों में से कौन सी भैंस को दिल्ली बफलो कहा जाता है? इसका आंसर है मुर्रा। मुर्रा को दिल्ली बफलो भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following is not a Indian traditional dairy product? Rabri, khoa, kefir, basundi, इन चारों में से कौन सा dairy product Indian traditional dairy product नहीं है? इसका आंसर है kefir. Kefir Indian traditional dairy product नहीं है। बाकी रबड़ी, खोआ, बासुंदी ये तीनों इंडियन ट्रेडिशनल dairy प्रोडक्ट्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, what is the fat percent in double tone milk? जो packet double tone milk market में मिलता है उसकी फैट परसेंटेज क्या होती है? One point five percent, three percent, six percent, four percent fat. इसका आंसर है one point five percent fat. अगला क्वेश्चन है हमारा, dash is the most abundant unsaturated fatty acid in milk with one double bond? Butyric acid, palmitic acid, oleic acid, all of the above. इसका आंसर है ओलिक एसिड। ओलिक एसिड जो कि अनसैचुरेटेड फैटी एसिड है, Milk में अधिक मात्रा में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following is not a texture defect in ice cream? Greasy, icy, sandy, gummy, इन चारों में से आइसक्रीम में कौन सा टेक्सचर डिफेक्ट नहीं है? इसका आंसर है गमी, जो कि एक बॉडी डिफेक्ट है। इसके अलावा ग्रीजी, आइसी, सैंडी ये तीनों टेक्सचर डिफेक्ट हैं। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। The process of separation of the calf from cow and feeding them artificially is called deticking, deworming, culling, weaning.
उस प्रोसेस को क्या कहते हैं जिसमें गाय के बच्चे को गाय से अलग करके उसे गाय का दूध ना पिलाकर और कुछ खिलाना? इसका आंसर है वीनिंग। वीनिंग वह प्रोसेस होती है जिसमें गाय को अपने बछड़े से अलग करके उसे गाय के दूध के अलावा अलग फीडिंग दी जाती है। अगला क्वेश्चन है हमारा, the process of removal of internal gastrointestinal parasites from the animal body is called deticking, deworming, culling, weaning. इसका आंसर है डीवॉर्मिंग। डीवॉर्मिंग वह प्रोसेस होती है जिसमें एनिमल की बॉडी में से गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल पैरासाइट्स को बाहर निकाला जाता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, higher the fat percentage in milk cream will dash the viscosity of cream. Lower, higher, medium, not depend. इसका आंसर है हायर, यानी higher the fat percentage in milk cream will higher the viscosity of the cream. यानी अगर फैट परसेंट milk क्रीम में ज़्यादा होगी तो उसकी विस्कोसिटी भी ज़्यादा होगी। अगला क्वेश्चन है हमारा, which of the following ice cream stabilizer is obtained from microbial source? Locust bean gum, xanthan, pectin, gelatin. इन चारों में से कौन सा ice cream stabiliser microbial source से आता है? इसका आंसर है जेंथन। अगला क्वेश्चन है हमारा, the process of removal of external parasites like ticks, lice, mites present on the surface of animal body is called deticking, deworming, culling, weaning. इसका आंसर है डीटिकिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following is a traditional dairy product? Cheese, ice cream, yogurt, shrikhand. इन चारों में से कौन सा ट्रेडिशनल dairy प्रोडक्ट है? इसका आंसर है श्रीखंड। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, which of the following is not a milk purpose cattle breed? Sahiwal, red Sindhi, Deoni, Nagauri. इन चारों में से कौन सी गाय milk पर्पज के लिए नहीं है? इसका आंसर है नागौरी। अब चलते हैं हमारे लास्ट क्वेश्चन पर। The higher the milk inflow in the cream separator, the dash the fat percentage in obtain cream. Lower, higher, not depend upon milk inflow, may be lower और हायर। इसका आंसर है लोअर। इसका मतलब है क्रीम सेपरेटर में जितनी तेजी से milk इनफ्लो करेगा उसकी वजह से क्रीम में फैट परसेंटेज कम होगी। अगर milk की स्पीड कम होगी तो उतनी ही ज़्यादा फैट परसेंटेज होगी। उम्मीद करता हूँ आपको ये क्वेश्चंस समझ आए होंगे और आपको ये क्वेश्चन आपकी नॉलेज बढ़ाने में हेल्प करेंगे। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कर देना और शेयर कर देना। साथ ही अगर आपने e-dairy चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से e-dairy चैनल को सब्सक्राइब कर लो और साथ ही बेल आइकन को दबाना मत भूलना, जिससे आपको न्यू वीडियो के नोटिफिकेशन बहुत जल्दी मिल जाएंगे।